जब कोई औरत सेक्स कर लेती है उसकी बॉडी में क्या चेंज़ आते हैं? सेक्स करने के बाद औरत की बॉडी एक अजीब सी शेप में कनवर्ट हो जाती है और उसमें बहुत जादा हलचल महसूस चुरू होती है सेक्स के बाद आग्चली ऐसा होता क्या है? सब के बारे में बात करेंगे नमशकार मैं हूँ डॉक्टर निहा मैता मैं एक सेक्स कांस्टर हूँ और पिछले काफी सालों से प्राक्टस कर रही हूँ अपनी हर वीडियो के मादम से सेक्से जुड़ी सही जानकारी आप तक पहुचाने की कोशिश करती हूँ आज मैं बात करने वाली हूँ सेक्शुल स्टुमिलेशन मतलब अक्चली इंटर कोर्स के बाद फीमेल की बाड़ी कैसा महसूस करती है और क्या-क्या स्टेजस होते हैं डीटेल में मुझे पता है अब ये वीडियो अंतक देखने वाले हैं तो इस चानल को अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूले वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपनी गर्फरेंट से जरूर पूछ सकते हैं क्या वो ऐसा महसूस करती है जब आप उनके साथ करते हैं या अपनी वाइफ के साथ तो ये वीडियो शेयर करने लाइक भी है तो चलिए हम बात करें थे शादी की पहली रात के बाद आने वाले बदलावों के कारण सबसे पहले समझेंगे कि जैसे आप फोरपले की तरफ जाते हैं तो आपका हार्ट रेट बढ़ जाता है हार्ट रेट बढ़ जाता है तो आपकी बाड़ी में कही न कहीं oxygen की supply increase होती है oxygen की supply increase होगी तो आप गहरे लंबे श्वास लेना शुरू करेंगे दीरे दीरे जैसी blood flow बढ़ रहा है तो आपकी जो vessels हैं वो dilate होने लगेंगी और आपका पूरा शरीर लाल पढ़ सकता है गरम हो जाता है जैसे हम कहते हैं गरम हो जाएगा शरीर लाल पढ़ जाएगा और वो ready होता है sex के लिए, intercourse के लिए ऐसे समय पे बहुत बार आपकी जो body है उसके कुछ part जैसे clitoris, मतलब female के जो नीचे के lips होते हैं वो बहुत बार full जाते हैं vagina swell हो जाता है और उनका color भी बहुत बार deep red हो जाता है ठीक है, इस face के बाद का phase आता है जिस हम कहते है platu face, platu face में क्या होता है कि आपकी body धीरे-धीरे थोड़ा से discharge produce करना शुरू कर देती है males के अंदर भी यही गर्मी ऐसे ही महसूस होती है उनका penis थोड़ा सा shape में बड़ा हो जाता है और female के जो boobs हैं breast है, वो भी थोड़ी सी size में बड़ी हो जाती है, nipples erect हो जाते हैं फिर मैं बात करूँ कि second phase में platu में actually lubrication स्टार्ट हो जाता है मतलब धीरे धीरे वहां से थोड़ा सा discharge या males में pre-cum आना चुरू हो जाता है female में भी pre-cum discharge आना चुरू हो जाता है इसका मतलब है कि आपके वजाना बिल्कुल ready है, penis बिल्कुल ready है penetration के लिए third phase को हम climax phase बोलते हैं इसमें मतलब समझ लीजे कि आप बिल्कुल peak तक पहुँच गए है आपका herodal सबसे ज़ादा high है और यहां जाके यह peak को achieve करके आपको relaxation महसूस होता है peak time एक ऐसा time है जो आपको सबसे ज़ादा pleasure की तरफ लेके जाता है peak तक पहुँचके आपकी body में से happy hormone release होता है जसको हम oxytocin कहते है oxytocin hormone आपकी bonding को increase करता है इसलिए sex के बाद आप जब भी कर रहे होता है आपको लगता है यही मेरा partner है और मैं इसी से शादी करूँगी यही सब कोच है क्योंकि वो आपकी bonding को increase करता है sex के बाद ultimately आपको ऐसा लगता है कि yes she's the right one और he's the right one last phase को हम resolution phase बोलते है resolution phase का मतलब है कि आपकी body अप बिलकुल वापस आ रही है आपका बजायना, आपका penis, आपके testicles वापस वापस अपने normal state पे आ रहे है breast बिलकुल normal state पे आती है इस phase में आपको बहुत ज़ादा आनन्द के अनुभूती होती और आप बहुत ज़ादा exhausted से feel कर सकते है आपको लुकता बस मुझे आपको उठायना मुझे नीद आ रही है, मुझे rest करने तो आपकी heart beat धीरे-दीरे normal होने लगेगी सांसे धीरे-दीरे normal होने लगेगी इस phase को हम resolution phase कहते हैं इसके लावा sex अगर हम regularly मतलब शादी के बाद जैसे female regularly करती है मेल्स regularly करते है तो आपकी body का shape, figure थोड़ा-थोड़ा increase होता है क्योंकि आपके hormone increase हो रहे है तो इना कहीं आप regularly sex में involved रहते हैं तो आपकी breast धीरे-धीरे-धीरे साइस में थोड़ी सी बड़ी हो सकती है निपल्स erected, mostly erection increase हो सकता है कई females में उनका जो body का shape है वो change हो जाता है depends on आप कितना regularly sex में involved रहते हैं maturity के signals आने शुरू हो जाते हैं आपका किसी पे trust because आपके अच्छे hormone release हो रहे हैं वो increase हो सकता है कई females जब बहुत जादा happy रहती हैं तो उनका lower area definitely increase हो सकता है male में tummy का भाग आगे की तरफ बढ़ सकता है यही धीरे-धीरे changes आपके अंदर sex के बाद आने लगते हैं आप responsible हो जाते हो आपके urges बढ़ने लगते हैं हो सकता आप नही नहीं चीज़े नहीं फैंटेसी को enjoy कर पाएं तो यह बहुत ज़रूरी है जानना कि क्या changes आपकी बॉड़ी में sex के बाद आते हैं आ सकते हैं जतना आप happily without forceful उनके consent के साथ enjoy करेंगे तो आपकी बॉड़ी उतनी ही shape में, shape मतलब a good sexy shape में तीरे धीरे धीरे convert हो सकती है that's why couple who keeps happy थोड़ा थोड़ा weight gain भी कर लेते हैं और कुछ areas में उनका sizes बढ़ने भी लगते हैं आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से doubts को clear कर पाई है बहुत जल्दी एक और वीडियो लेकर हाजर होते हैं कोई और topic है उसे comment section में लिख भेजिए और हमारी आने वाली वीडियो का इंतजार करने से पहले bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि सारे notifications आपके बास पहुंच सकें